पाकिस्तानी एक्ट्रेस तो आपने कई देखी होंगी, जिनकी ब्यूटीज को देखकर आपने माशाअल्लाह भी कहा होगा। इन ब्यूटी दीवास के बीच एक अदाकारा है Hania Amir, जो पाकिस्तान की बड़ी एक्ट्रेस में शुमार की जाती हैं। Hania की खूबसूरती के क्या ही कहने, उन्हें देख तो फैंस की नज़रें नहीं हटती। सोशल मीडिया पर Hania के लुक्स और ब्यूटी की लोग तारीफ करते नहीं थकते। जिस एक्ट्रेस के हुस्न के इतने चर्चे हों, चलिए जानते हैं उनसे जुड़े कुछ खास वाक़े और कुछ खास बातें। Hania ने सपोर्टिंग एक्ट्रेस के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की थी और अपने इस रोल के लिए Hania को लक्स स्टाइलिश अवार्ड का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस नॉमिनेशन मिला था। इसके बाद Hania तितली शो में दिखी और अपनी एक्टिंग से दर्शकों को इम्प्रेस कर दिया। इसके बाद से Hania ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और एक के बाद एक बेहतरीन ड्रामा करती गई। इन दिनों Hania Amir मुझे प्यार हुआ था में नजर आ रही हैं और सारे एपिसोड्स ट्रेंडिंग पर जा रहे हैं। Hania के फिल्मोग्राफी में सुपरस्टार, लोड वेडिंग, परवाज़ जुनून, नामालूम अफरा टू जैसी सुपरहिट मूवीज शामिल हैं। Hania फिर वही मोहब्बत, मुझे जीने दो विशाल, अना, इश्कियां, दिलरुबा, मेरे हमसफर जैसे कई सुपरहिट शोज का हिस्सा रह चुकी हैं। Hania Amir को लेकर कई सारे विवाद भी हो चुके हैं। Hania का नाम सिंगर आसिम अजहर के साथ जोड़ा गया था, लेकिन सिंगर आयमा वैग के साथ लाइव सेशन में एक्ट्रेस ने रिलेशनशिप की खबरों को इनकार कर दिया था। जून 2021 में Hania का एक वीडियो वायरल हुआ था। Hania का एक्टर आशिर वजाहत के साथ वीडियो सामने आया, जिसके बाद Hania ट्रोलर्स के निशाने पर आई थी। Hania के साथ एक शॉकिंग वाकया भी हुआ था। एक्ट्रेस को इंस्टा पर लाइव सेशन के दौरान सेक्सुअली हरेस किया गया था। इस वाकये का Hania पर गहरा असर पड़ा था। इस हरकत के बाद Hania को लाइव सेशन बंद करना पड़ा था।